इस चैप्टर में हम देखेंगे कि जो हमारे पास Electrical या Electronics का जो सब्जेक्ट होता है तो उसमें हम आज बहुत ही Basic Concept को समझेंगे कि हमारे पास जो है Ohm's Law क्या होता है, Voltage क्या होता है, इसे हम Example से समझने की कोशिश करेंगे। Current क्या होता है, Resistance क्या होता है और हम मल्टीमीटर को किस तरीके से जो है यूज कर सकते हैं। तो इसको हम ये सारे टॉपिक को जो है यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये जो है इन जो हमने कुछ टर्म दिए हैं Voltage, Current और Resistance, इनको क्या करेंगे हम कि Example के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। तो हमारे पास सबसे पहले है Ohm's Law. तो Ohm's Law क्या करता है कि जो हमारे पास Voltage है, Current है और Resistance है, इनके बीच में जो है संबंध को बताता है कि यदि हम Voltage को चेंज करेंगे तो Current क्या होगा, कम होगा या ज़्यादा होगा, और Resistance को चेंज करेंगे तो Current कम होगा या ज़्यादा होगा। तो Ohm's Law को के जो है तीन अलग-अलग तरीके से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, V equal to I R, V R equal to V बटा आई, I equal to V बटा आर। तो ये तीन तरीके से Ohm's Law को हमने यहाँ पे सेम को जो है अलग-अलग तरीके से दिखाया है। तो V equal to I R, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि Voltage क्या होता है, Current क्या होता है और Resistance क्या होता है, और इन तीन, तीनों को, क्योंकि ये फिजिकल क्वांटिटी है तो इनको यदि हम मेजरमेंट करेंगे तो इनका कोई ना कोई यूनिट होगा, तो इनके हम यूनिट को भी यहाँ पे जानेंगे। तो Voltage क्या होता है? Voltage जो होता है ये बताता है कि अमाउंट ऑफ कितना पोटेंशियल एनर्जी जो है सर्किट के अंदर में है। तो सर्किट के अंदर में कितना पोटेंशियल एनर्जी है ये हमें पता लगता है Voltage से। यदि Voltage ज़्यादा है तो मतलब कि उसमें एनर्जी जो पोटेंशियल एनर्जी होगा ज़्यादा होगा, और जो Voltage होता है उसका जो यूनिट है वो वोल्ट होता है। Current क्या होता है? Current होता है rate of flow of charge is called current, कि जो चार्ज है किस रेट से फ्लो कर रहा है उस रेट को फ्लो जो धारा का जो हमारे पास चार्ज है, आवेशों के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। तो जो आवेश है वो किस रेट से प्रवाहित हो रहे हैं उसको हम कहेंगे Current. और जब Current फ्लो करता है, जो विद्युत धारा है वो जब फ्लो करेगा तो उसको यदि कोई रुकावट आता है, अपोजिशन आता है चार्ज के फ्लो होने में, तो वो अपोजिशन कितना है उस चीज़ को दिखाने के लिए हम Resitance टर्म को यूज करते हैं और इसका जो यूनिट है वो ओम होता है। तो यहाँ पे हम इसे समझने की कोशिश करेंगे जो Example के माध्यम से कि क्या होता है हमारे पास जो है ये Voltage, Current और Resitance के रिलेशन को। तो हमने पढ़ा हुआ है कि जैसे धरती पे कोई चीज़ पड़ा हुआ है, एक पत्थर पड़ा हुआ है, तो उसका जो पोटेंशियल एनर्जी होगा वो जीरो होगा। लेकिन जब हम उसे क्या करेंगे कि ऊपर उठाएँगे, तो ऊपर उठाएँगे तो उसका जो पोटेंशियल एनर्जी है वो ज़्यादा हो जाएगा। जब हम उसे लेकर के जो है अपने छत के ऊपर ले जाएँगे तो उसमें पोटेंशियल एनर्जी जो है इकट्ठी हो जाएगी और उसे जब हम छत से नीचे फेंकेंगे किसी पत्थर को तो वो नीचे गिर जाएगा। तो वैसे ही यहाँ पे पानी जो है हमारे छत के ऊपर टंकी में है, तो टंकी से पानी हमने अपना टैप खोला और पानी नीचे आता है। तो यहाँ पे दो हमारे पास जो है टैप है, एक से जो है ज़्यादा पानी आ रहा है और दूसरे से कम आ रहा है। तो ये Current धारा का जो प्रवाह है उसको दिखा रहा है। ज़्यादा पानी का ड्रॉप्स मतलब ज़्यादा चार्ज जो है फ्लो कर रहे हैं और कम ड्रॉप का मतलब कि कम फ्लो कर रहे हैं। तो एक हाई Current को और दूसरा जो है लो Current को दिखा रहा है। अब इस टैंक के माध्यम से हम समझेंगे, जो दो टैंक हमारे पास यहाँ बने हुए हैं डायग्राम में, कि किस तरीके से जो है वी आई और आर का रिलेशन आपस में काम करता है। तो जो लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास वाटर टावर है, वाटर टैंक है, उसकी हाइट जो है वो ज़्यादा है, हाइट ज़्यादा है और दूसरे का जो हाइट कम है। तो जिसका हाइट ज़्यादा है उसमें पोटेंशियल डिफरेंस जो होगा और जो एनर्जी होगी वो ज़्यादा होगी। तो इससे क्या होगा कि जो यहाँ पे फ्लो होगा जो पानी का वो ज़्यादा होगा। और इसी तरह से सर्किट के अंदर क्या होता है कि जब पोटेंशियल डिफरेंस ज़्यादा होता है तो हायर Voltage हम बोलेंगे कि जब होता है तो चार्ज जो है वो ज़्यादा प्रवाहित होते हैं और जब आवेश चार्ज ज़्यादा प्रवाहित होंगे तो Current ज़्यादा होगा। तो यहाँ जो नीचे दिया हुआ है कि वी आई आर, तो इसीलिए यहाँ पे हमने क्या किया हुआ है कि यहाँ पे भी ज़्यादा है तो आई भी जो है ज़्यादा है, और उसी के कारण यहाँ पे कैपिटल भी से दिखा के यदि हम दोनों फिगर को आपस में कंपेयर करेंगे तो यहाँ प्रवाह भी ज़्यादा है। दूसरे फिगर में क्या है कि लो एनर्जी है तो इसीलिए इसमें जो है प्रवाह जो है वाटर का वो कम हो रहा है, पानी जो है वो कम आ रहा है। उसके बाद यदि Resitance की बात करें तो ये जो दोनों वाटर टावर है सेम हाइट पे है, पर यदि हम ध्यान से देखें तो ये जो पहला वाला है, इसका जो पाइप है, इसका डायामीटर जो है ये ज़्यादा है। तो डायामीटर जो ज़्यादा है मतलब ये जो पाइप है ज़्यादा मोटी है इस टावर की और इसकी जो है पतली है, यानी डायामीटर इसका जो है कम है। तो इसमें क्या हो रहा है कि डायामीटर जिस पाइप का ज़्यादा है, बिग पाइप है, तो आपने देख इसमें पानी ज़्यादा निकलेगा। तो इसी तरीके से कंडक्टर के अंदर होता है, जब कोई कंडक्टर जो है उसका डायामीटर ज़्यादा होता है, ज़्यादा मोटा होता है, तो उसमें जो आवेश है वो आसानी से, जो इलेक्ट्रॉन है, चार्ज है, वो आसानी से फ्लो कर सकते हैं और इसीलिए उसमें Current का प्रवाह जो होता है वो ज़्यादा होता है। Current के प्रवाह के ज़्यादा होने से क्या होगा कि जो वैल्यू है Resitance की वो कम होगी। तो उसी को हम बोल रहे हैं कि यहाँ पे आई जो है V equal to I R, तो आई ज़्यादा हो गया और Resitance आर जो है वो कम हो गया। तो दूसरे पाइप में, दूसरे टावर टावर में जो कि सेम हाइट पे है पहले की इतना ही, इसमें क्या हो रहा है कि पाइप का जो डायामीटर है वो कम है, मतलब पाइप जो है वो पतली है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि पानी जो आ रहा है वो कम आ रहा है। और इसी तरीके से कंडक्टर के अंदर होता है, जब किसी कंडक्टर मतलब वायर आपकी यदि पतली है तो उसका Resitance जो होगा वो ज़्यादा होगा, क्यों क्योंकि उसमें आवेश जो है इस पानी के टैप की तरह ही कम फ्लो करेंगे, तो यहाँ पे Current कम हो जाएगा और Resitance जो है वो ज़्यादा हो जाएगा। कहने का मतलब हमारे पास यदि दो वायर है, दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस यदि हम सेम रखते हैं तो जो मोटा वायर है जिसका कि तो उसमें जो है Current का फ्लो ज़्यादा होगा और Current के फ्लो के होने का ज़्यादा मतलब है कि Resitance उसका कम होगा। उसके तो इस तरीके से हमने समझ लिया कि वी आई और आर के बीच में और जो कंडक्टर का डायामीटर है इसके बीच में क्या संबंध होता है। तो इसके साथ ही धन्यवाद। ऐसे और वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।